हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं तु या क्या कर रहा है? यार मुझे एक कॉल आया था अच्छा तु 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 झा भी उसी लिए फोन कर गई यापर बला है? हाँ यार मगर यह हो कैसे सकता है? यही तो हम सुच रहे थे यार आखिर उसी हमारे बारे यह पता कैसे चला हाँ यार सालो हो गए यार उस बात को तो फोन कैसे कर सकती है? अतुमा यह दूआ कैसे? यह दूआ कैसे कहा हाँ तुम अरि वह अज़ कोई भी निया और ट्रेनर सर मीनिये आज़ तुम्हे। तरने में बहुत मजा एगा कुछ तो हुआ है यहां पे साथ अ? अ? तौरे गलेंगे बाताइबू पाप लो गेंग पर इगा कर दो एक फे करते हैं कि अ. आर कि करो एगू कने है यहां पर किसी को मारा गया शायद इसके बाद लाश को फूल में फेक दिया गया पर सर लाश का भी होगी फूल में से तबेख सेरफ पूल के अंदर जा के देखो यह से तभर Разहा हम ढsomething प्रिए मैं हैंज ज कंड़िया में को आ trusting رव किम डिले कर दो भीन मीश से ऐसा ह panels कहीं माली है एसी क्राँ़िया शिले देटी ऐन系ा चली इड अ चुबा अंग, कि अ जड़豆 देश deputy कि कamento हो एस हमना कर गा झाप Adapt 23 ल fulfेश्या और कि सक्ना है झाल झाल एक नहीं, दो नहीं, चार चार लाशे हैं, जाए हैं, चार चार लाशें? चार चार लाशे. ये सर्व, वहांपे. झाल डिन में गुञ मुटती हुआ है। फटंस अवंट खर समाना सब यंग लग रहे हैं, बाइस से अठाइस के बीच लग रहे हैं से, जूते और कपड़ी भी अच्छे पहने हुआ है, लग तो रहा है कि अच्छे फैमिली के हैं, के लुटने खाल को गलक काटके माना जा है है, जूते हैं, नाखोने लोग सपेद होगे लगे हैं, अच्छे से बीच से पूरा खूम निकल जाने के बाद ऐसा ही हुआ है, कि शरीव से सारा खून निकल के फूल के पानी में मिल गया है ये चारो इसी कॉलिज के हैं क्या नहीं सर शरी ने पहली बार यां देख रहो पहली बार? ये इस कॉलिज के नहीं है? तो फिर अंदर कैसे है? बाहर के लोग गो एंट्री अलाओ रहा है कि अंदर? नहीं सर, बगार आई काड के हम किसी उगंची नहीं देते हैं आपर तो फिर ये लोग अंदर कैसे हैं? अंदर आने को कोई और रास्ता है? नहीं सर, अंदर आने को कोई रास्ता नहीं कोई उसा रास्ता नहीं है तो फिर आये कहां से ये लोग सर, सर, शायद ये दीवार कुट कैसा? विवेख, पूर्भी, तर जा के देखो आँ? ये सर, सर. पुर्भी, ये देखो, यहां से जाली तूटी हुई है, मतलब वो चारो लोग यही से अंदर गुसे हैं, ये क्या है, खाल, खाल, हाँ, ताजी, मतलब वो लोग यहां से अंदर नहीं गुसे, क्योंकि उनके शरीर पे कहीं भी खरोच नहीं है, तो ये खाल किसकी है, शायद क्योंकि है, ये मिला इसकी जेब से, सर ये तो, सर फ्लाइट में जो बैग्स पे टैग लगते हैं, ये लास्टिक तो ऐसे ही लग रहा है, वो सकता है, कहीं आद्मे कहीं बाहर से तो नहीं है, सर ये लास्टिक को देख के हम ऐसा कह सकते हैं, फुरुए तहकिकात में कहीं बाहर ऐसा सोचना पड़ता है, बाद में यही बात सच निकली तो, सर एक और बात, ये चारो लोग जो मरे हैं, चारो का गला काड़ा गया था, एक आदम कोई भी निशान नहीं है, और सर जब इन लोगों का गला काटा गया था, कोई तो चिलाया होगा, तो फिर किसी ने सुना कैसे नहीं, फिर तो एक ही बात हो सकती है, ये चारो लोग बेश रहे होंगे जब इनका गला काटा गया, बेचारे, सर और खुनी जाते वाकि कुछ इनके पोकेट्स में, सब खाली है, सर फिया चोड़ गया, सर एक और चीज छूटी है, क्या, सर ये खाली है, जै सर, मादीवार के ऊपर जाली थोड़ी तूटी हुई थी, ये खाल उसी पर लगी थी, शायद खुनी दीवार के ऊपर से खूत के आया था, और खूते वक्त उसे चोट भी लग गए, इन चारो लोगों की फोटो ले लो और टीव पे दिखाओ, सर, मेरा पती वहाँ गए क्यो थे, सर ये जगन की वाइफ है, सर बताईए ना, के के कॉलश क्यों गए थे, जहां की मौत होने वाली थे, क्या आपको बताएने आपके पती में, कहां जा भी आपके पती ने भी आपको नहीं बताया के वह कहां जा रहे हैं? नहीं सर, मुझ से कुछ नहीं कहा उनोंने, किया आप इन्हे जानती हैं? नहीं सर, आपके भी पती की मौत हो गई है, हाहाँ जिया वहीं पर इसी सुमिंग पुल में जहां पर आपके पती क्यु हुए लेकिन सर वो केके कॉलेज गए है क्यु थे सिख पात बताईए क्या आपके पती राहून ने कभी जगन के बारे में बात किय थी आपके साथ जगन ये कौन है जगन इनके पती है अग्ईail क नई सर् मैं तो ये नाम पर ली बार सुरही हूँ अच्छा जगन ने कभी राउल के बारे में बाड की थी आपसे नई सर् कभी ने आदर गृत्वर डोनों उन से अग्यानती है इंके पति भी अग्याल को नzonती थे तो पिर दोनों किलाश हैं एक साथ स्विमिंग पूल में कैसे हैं? जरा आप जरा ये फुरोगाफ देखिए इसने कभी देखा है पहले? नहीं सर्थ नहीं! नहीं! इन किलाश भी हमें उसी स्विमिंग पूल से मिली नहीं नहीं! हमें लगाके शायद आपके पती नहीं जानते होंगे ये कोई दोस्ती होसी होगी नहीं सर्थ मैंने थेन को अज तक देखा तक नहीं है एक ये टाइम पे चारो साथ में थे चारो के चारो बिना किसी को बताये के के कॉलेज में पहुँचके क्यों? मुझे तो खुदसमझने आता है कि जगन महा गए क्यों त extraction आपको कुछ तो बताया होगा कुछ नहीं बताया आपके पति ने कुछ बताया होगा आपको कहाँ जा रहे है सर, राहूल के ऑफिस में पार्टी थी बाहीं गए थे राहुल के ऑफिस में पार्टी थी? बताया तो यही था उन्होंने कितने बज़े गए लिगो? दो पहर दो बज़े और जगन? जगन गर से कब निकले? सर्व वो घर से निकले थे किसे मीटिंग के लिए करीब तीन बज़े के आसपास तीन बज़े? तीन बज़े चूटता है जगन तीन बज़े चूटता है पि चारो मेशे हैं और चारो का खून भी होता है मुदद चारो अजनवी कुछ मिला सचे? सर जगन और राहुल की भाइब का कहना है कि यह दोनों राहुल आट दूसरे को नहीं जानते लेकिन इनके फोन रिकॉर्ड देखने सुट लगता है कि ऐसा कोई है जो इन दोनों को अच्छी तरह से जाता है मतलत साफ साफ बोलो सचे था यह दो ही सर इन दोनों के फोन रिकॉर्ड में एक नंबर है यह यह नंबर बिल्कुल कॉमन है सर हलो और जिस वक्त जगन और नाहूल का खून हुआ उस वक्त भी इसी कॉमन नंबर से फोना है सर कॉमन नंबर से वह बाकी दो लोग जो मरे हैं हो सकता है उन्हे भी इसी नंबर से कॉल किया गया सर अगर यह नंबर खूनी का है तो बल्कुल हो सकता है सर क्योंकि पिछले एक महीने से इन लोगों को इसी नंबर से फोना है पिछले एक महीने से? हाँ सरे ओ ऐसा लगता है कोई इनके पीछे पड़ा है इस नंबर को ट्रेस के तुम? हाँ सर कोशिश कर रहे है शाम तक बता चल जागा कि ये नंबर है किसका थैंक्यों सर्फ, एइपोर्ट अथारिटी से सोनगा हमने जो दो डेड़ बॉड़ी की फोड़ग्राफ समें पीजी थी उनमें से एक उनके रिकॉर्स ही मैट कर रही है कौन है भू? सर उसका नम पिउश है वकल 11 अच्छाइट से डेली से मुमबई याए है डेली चलके इसके खरवालों से पूछताज करते है पिउश पिउश आगे पिउश जी आप लोग? हम लोग CID से हैं मुमबई CID से? क्योड? क्या हो? Pिउश ठीक तो है? वहम लोग पिउश के बारे में बात कर्ने हैं वैसे आप जी मैं शिखा हूँ उसकी फ्रह पर, पिउश के बारे में आप लोग को क्या बात करने हैं? सब ठीक तो है, न Α, वह बोलिये ना क्या होआ प्यूश ठीक तो है ना? आप लग चुप क्यों खड़े बोली ना? अच्छली मैं सिख शिखा आप प्यूश अब इस दुनिया में नहीं रहे है पुरूश शिखा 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 आपको कोई आइडिया नहीं के प्यूश मुंबई क्यों गया था? कि के कॉलिज के सुमिंग पूल के पास उसे क्या काम था? कॉलिज लेकिन प्यूश ने मुझसे कहा था कि होटल राजपलेस पे इसके कोई मीटिंग ही और वो उसी के लिए मुंबई जा रहा है प्यूश ने अपसे चूट बोला था वो कभी होटल राजपलेस गया नहीं था सचिन ज़र वो फोटो दिखाना इन फोटोस को देखिए इन तीनों मेंसे किसी को पैचानती है? नहीं कौन है ये लोग? ये तीन वही लोग है जिनकी टेट बोड़िस हमें प्यूश को इतने देन से जानती हूँ मुझे नहीं लगता कि प्यूश इन लोग हो जानता था अच्छा पिछे कुछ दिनों से प्यूश के सुभाव में कोई बदलाव नोटीस किया था आपने? हाँ सर प्यूश को फोन आय करते थे और जब भी उसको कॉल आते थे वह परिशान हो जाता था और पता नहीं अकेले में जाकर क्या बात किया करता था आपने इस फोन कॉल के बारे में उसे पूछाने कर भी? करी बार पूछा था बैड़ लेकिन वह कुछ न कुछ कहके टाल देते थे ये पोन प्यूश को कब से आ रहा था पिछले एक महिने से ये वही नंबर है जिससे राहूल और जगन को फोन कॉल साते थे इस प्यूश के कॉल डिटेल्स निखा लो देखो ये वही नंबर है ये नहीं का इंफर्मेशन पत्की एिर ने ये स्वैश स्वैश्ड नमबर से राहूल जगन और शीच को फोन किया गया था वो किसी विपूल काही है तो यही तो यही और जोड जाहिए जबाशा खोल किने है ये विपूल बेखल सर एभ लगते हैं अंदर कोई भी नहीं है आजरतो है नहीं दोगो है हुगो है तो किया थे देख़गो हम दोखे रवाजा कोलिये हम अपर हम की भूलिटिये मैं आपके पैसे आटा देंगी मुझा थोड़ा तोड़े महुलत देजे म्हा अपके पाइस लुटा दूगtext देखिए हमें विपुल से मिलना है विपुल कहा है पता नहीं लेकिन में और विपुल आपके पैसे लोटा देंगे आप चले जाएगे हिहां से अरे क्या पैसे पैसे लगा रहा खार ने हमें कोई पैसे पैसे नहीं चाहिए हम लोग C.I.D. से हैं C.I.D.? हाँ, प्लीज, दर्वाज़ा खोलिए क्या चक्कर ही है सब है यह क्या चक्कर है पैसो का दर असल मैंने और विपुल ने लोगों से पैसे लेके एक प्रोजेक्ट में लगाए थे और वो सारे पैसे डूब गए तो लोग रोज आते हैं घर पे पैसे मांगने के लिए मुझे लगा कि आप लोग भी विपुल का है पता नहीं दो तीन दिन से तो विपुल घर पे भी नहीं आया है मगर आप क्यू ढूंड रहे हुसे आपके विपुल ने चार लोगों का खून किया है नहीं विपुल किसे का खून नहीं कर सकता क्यों नहीं कर सकता जब वो पैसे लेके लोगों से दो कदड़ी कर सकता है तो खून क्यों नहीं कर सकता है हो सकता तो चार लोग मरें उनसे भ किसी को पैचानती है? नहीं! यह नहीं हो सकता! क्या नहीं हो सकता? वीपुल को मारना ही सकता! वीपुल मारना ही सकता! इसका मतलब यह जोधा आदमी यह वीपुल है? किसने मारा मेरे वीपुल को? किसने मारा मेरे वीपुल को? देखे ये यह हम लोग पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं आप प्लीज ज़रा ये फोटो पिर से देखे ये जो तीन लोग है राहूल, प्यूश और जगन आप इन में से किसे को जानती है? नहीं नहीं जानती और विपुल जानता था? नहीं, वह नहीं जानता था देखे, ये कैसे हो सकता है अगर विपुल उने नहीं जानता था तो पिछले एक मेने से इन तीनों को फोन क्यों कर रहा था विपुल नहीं कॉल कर ही नहीं सकता जब वो नहीं जानता थो कैसे कॉल कर सकता है यह हमने विपुल के फोन रेकॉर्ड्स चेक किये उसने अपने नंबर 1-2-8-7-5-6-4-8-8-0-9 से इन तीनों लोगों को फोन किया है लेकि यह तो विपुल का नंबर है यह नहीं क्या विपुल का नंबर तो डबल 1-5-6-7-5-3-4-3-2 था और उसके पास कोई दूसरा नंबर भी नहीं था सर अब यह क्या पहली है मैंने खुद चेक किया था सर यह 1-2-8-7-5-6-4-8-8-0-9 नंबर विपुल के नाम से है इसका मतलब खुणी ने विपुल के नाम से नंबर लिया था ताकि लोगों को लगे कि इन सब के पीछे विपुल का हाथ है मगर क्यों सरूंके अगर कुछ मिला नहीं है अब तक तो हमें बुला है क्यों अरे यार कुछ बताने के लिए ही बुला है अर तो बिर बता ना एक मिनट बस इन चारों डैट बोड़ीज में खून की एक बूम तक नहीं है इसमें नहीं बात कौन सी पता ही तुने ये तो हमें भी पता है पूरा स्विमिंग पुल इनके खून से लाल हुआ का लाल अबे मुंडी क्या हिला रहा है हाँ बहुत पोस्टम देख गाए मैंने कुछ नहीं दिखा मुझे नहीं दिखा रहा है अरे का बीजी मेला है या सर यह देखिए रपोजिटीव है लेट सी इसका मैं उम्मारा शक्स है इक्जाटीव इसका मैं उम्मारा शक्सार भॉष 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 तो कर? ये निशान ड्रक्स के है बॉस मैंने इनका पेट चेक किया है इनका यूरिनरी ब्लेडर चेक किया है कुछ नहीं मिला है सिर्थ इनके लंक्स में ये छोटे-छोटे जख्म के निशान है इसका मतलब ये है कि इनों ने कोई ऐसी नशीली ड्रक्स होगी है जिसकी वज़े से इनके फेपड़ों में ये जख्म हो गया है मतलब इन सब की मौत ड्रक्स के विस्ट हुई है? नहीं, ड्रक्स से सिर्फ इनने बेहोश किया गया है मौत तो इनकी गला काटने की वज़े से ही हुई है अच्छा एक और बात इन चारों की मौत लगब एक ही वक्त हुई है एक दो मिनट के फासले पर चारों को ड्रक्स सुना कर बेहोश किया इसका तो एक ही मतलब हो सकता है दया कि जिसने भी इन चारों को बेहोश किया वो इन चारों को जानता था और ये चारों भी उस आदमी को जानते थे इन चारों के पिछली जिन्दकी के बारे में सब कुछ पता लगाओ सब कुछ पता चल जाएगा कौन है वो जिसने इन चारों का गला काटा है सार, यह विपुल के फोन रेकॉर्ड से है खुल अले, यह कैसे आव सकता है, सार, जाओ अबजी, है सार, यह रेकॉर्ड के इसाब से कुनी ने विपुल को भी फोन किया है कमाल, पहले विपुल के नाम पर इसने देया सिम काट खरीदा और आप इसी नंबर से विपुल के असली नंबर पर फोन कर रहा है सार, यह खुनी, दिमाग कुछ जादा ही चला रहा है आवीजी, इत और हमारे इंवेस्टिकेशन की गाड़ी भी एक ही जगे पर अठक गई है अब जेद, अगर यह चारो के चारो एक दूसरी को जानते तक नहीं थे तो फिर एक ही जगे पर पहुंचते कैसे है क्या, क्या कनेक्शन हो सकता है इन चारो के बीच में वो चारो दोस्त थे सर क्या, चारो दोस्त है? हाँ बजी, हमने इन चारो का बैगराउंड चेक किया यह चारो एक ही कॉलेज में पढ़ते थे अच्छे दोस्त थे सर छे साल पहले इन चारो ने एक साथ 12th पास किया थे चारो के चारो एक साथ एक ही कॉलेज में पढ़ते थे तो फिर यह ज़रूर कोई पुरानी दुश्मनी ही होगी और खुनी भी उस टाइम का होगा कॉलेज कॉर्य संता किस कॉलेज में थे सुनोगे तो चॉक जहोगे KK कॉलेज KK कॉलेज तुश्रेज तब जहां पर मोत हुई उसी कॉलेज में एक साथ पढ़ते थे चारो जिस दिन मरे थे उस इन मलाड में एक रेस्टाउंट में गए दे सरी है एक साथ गये थे? नहीं सर, अलग-अलग वो भी अलग-अलग टाइम में सर इन सब के उस होटल में जाने के टाइम में एक ही घंटे का डिफरेंस है सर एक ही घंटे का फार्ग? हाँ, हमने विपुल, पियूश, जगन और राहूल इन सब के क्रेट कार स्टेट्मेंट शेक की है इनके पेमेंस के टाइमिंग में भी करेब एक ही घंटे का डिफरेंस है है ना बड़ी हजीब बात चारों के चारों एक ही होटल में जाते हैं और वो भी एक एक गंटे के बात मगर एक दूसरे से मिलते नहीं है और फिर उसी राग मरने से पहले के-के कॉलेज के स्विमिंग पूल पर इकठा होते हैं क्यों? किसलिए? क्या वजे हो सकती है? बाई सब किसलिए आप से पूछ पूछ आज करनी है ज़र ये फोडोग्राफ देखिए आप इन लोगों को पैचानते हैं? ये चारों मर चुके हैं? यह नहीं पैचानते हैं? सर, इने के से बूछ सकता हूँ अबी दो दिन पहले तो ये मेरे रेष्टोरून में आई थे इमकी साथ कोया और भी आई थे? नहीं, सर, ये अकेले ही आई थे और अलग-अलग आई तायम पर आए थे अलग-अलग तायम पर मतलब ये लोग एक दूसरे से मिले आ ही नहीं? नहीं सर एक जाता था, दूसरा जाता था, दूसरा जाता था, तीसरा आता था, इन में से पहले कोई आय था, पहले, पहले यह आय था सर, बिर, फिर यह आय था, और उसके बाद, उसके बाद यह, और फिर यह, मतलब पहले राहुल, फिर जगन, फिर विपुल और प्यूश, अच्छा आपको इनों के बारे में इतने डीटेल में याद कैसे है? याद कैसे नहीं होगा, sir. सर, इनकी वज़े से नुकल का शरावी हमारे रेस्टावान में घुसाया था. नुकल का शरावी? यहीं पर नुकल पर खड़ा रहता है. पतानी उस दिन उसे क्या हो गया था? हरे गंटे में याँ पर गुसाता था और इनसे बाते करने लग जाता था. आपने कुछ सुना कि उन्हें क्या बाते कि? सुन तो नहीं बाया, पर यह जब भी उनसे बाते करता था, वो लोग परेशान हो जादे था. और पताफण अपना बिंच उका कर यहां से निकल जाते हो इस वर्थ यह शरावी का में लेगा है? क्या है? वो राज है? यह है? फिक्से बाते है? स्वर्बल क्या है? क्या है? वो यह वो खाथ बैक अबलगों क्या थाथ अबलगों क्या है? जबलगों क्या है? आपिया, हम लोग CID से हैं, जो जो सवाल करें, चुप चाप उसका जवाल तुझे साप, साप, ऐसा के गलप किया है सारप मैंने? अगर तुने कुछ गलप नहीं किया, तो फिर भाद क्यो रात है, हाँ? यह देख, और सो रेस्टों में इन चारों के छाथ क्या बात कर राता था? वो, वो, बता क्या बात कर राता, देख, वो चारों मर चुके हैं क्या, मर चुके हैं? हाँ, और तो अपने आपको सही सलामाद चाता है, तो बता, तेरा क्या लेना देना है उनसे? साफ, साफ, मेरा कोई ले झाना नहीं हैं अगर प्रश लेना देनामें है तो हरे एक गंठे में में क्या बात करने जाता था साफ, मैं सिर्प चिठी पाँचा था उसके बत्में मुझे पैसे मिल जते थे QTi? क्या है QTi, क्या निख़ा था था समें? पढ़ा तुमने? मैंने चोरी से पढ़ाता था उसमें लिखा था तुम लोग ने जो किया है वो मुझे पता है और इसके कीमत नुम्हे चुखानी पड़ेगी और तुम लोग वही मिलो यहां आखरी बार मिलो थे मलीका पूल के पास प्ला था पूल के पास प्ला था लगता यह कोई पुरानी बदले की गानी है सर अवे सर यह साल 2006 का अटेंदेंट्स रजिस्टर ऐसा बार भी काक्षा का यह नाम देखिये सा राहूल विफुल जगन और प्यूस्ण तो यह चारों दोस्त ने एक साथ पढ़ते भी थे यह सर हादयर अच्छा कौन मलीका हाँ ओके देखता हूं मैं ओके देखता हूं मैं ओके ओके तैय का फोन था उस दिन किसी मलीका ने इन चारों को फोन किया था सर यह देखिए इस रेजिस्टर में एक मलीका भी है यह हाँ सर वो भी उन चारों के साथ ही पढ़ती थी आप मलीका को जानते हैं नो सर मेरा मतलब है कि छे साल पहले जब मेरी यह नहीं नहीं नौकरी लगे थी तो उसी साल मलीका को स्विमिंग चैंपिंशिप मिली थी सर इसलिए मुझे याद है स्विमिंग चैंपियन अचा अब ही कहा है मलीका आपको मालूम है नहीं सर मुझे नहीं मालूम सर अके तो एक काम कलाओ मलीका के क्लासमेट, प्रोफेसर उस समय के जो भी लोग मिलते हैं सर उनको बीरो में बलाओ जगन, विपुल, राहूल और प्यूश छे साल में ले केके कॉलेज में बढ़ते थे क्या उस वक्त आप लोग भी उसी कॉलेज में थे यस सर तो फिर मलीका को तो आप लोग जानते ही होंगे हाँ सर, वो मेरी क्लासमेट थी सुना, इन चारों का जगड़ा हुआ था मलीका के साथ है來 you? नो सर, इन चारों की तो दोस्ती थी इन फ्री काफी अच्छी दोस्ती थी लेकिन हमें लगता है कि इन चारों का खूण मलीका ने किया है नहीं सर, ऐसा नहीं हो सकता मलीका जैसे सिधी सादी लड़कि किसी का खूण करी नहीं सकते Sir, वो गॉलिज के बिलियंड इस्टुडेंट थी, पढ़ाई मेतेज, स्पोर्स मेतेज और यहां तक कि इस्विमिंग में वो गॉलिज की चंपियन थी Sir, मलीका किसी का खुन करी नहीं सकती क्यों नहीं कर सकती क्योंकि, क्योंकि मलीका 6 साल से मेंटल असाइलम है वो किसी का खुन केसे कर सकती है क्यों ऐसा क्या हुआ उसके साथ जो मेंटल असाइलम है पाता नहीं, Sir बस इतना याद है कि ट्वल्थ के एक्जाम से पहले कुछ हुआ था और उसके बाद हो कभी कॉलेज आई ही नहीं उसके घरवालों ने भी कुछ नहीं बता है नो, Sir चलो, ठीक है, थैंक यू वेरी मच्च आप लुग जा सकते हैं थैंक यू, सेर्ट अभी जीत, द्यान क्या लगता है क्या वाकई मलिका की दिमागी हाले ठीक नहीं या प्रेद है डोंग कर रही है इसरा अभी जीत, आप लोग मलिका से मिलना तो चाहते हैं पर मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि वो इस हालत में नहीं है क्यों, ऐसा क्या चीह साल पहले जब वो यहां आई थी तो बहुती बुरी हालत में थी कोमा में थी वर कोमा में? एकदम बेहोश? जी हाँ, एकदम बेहोश और पिछले पास साड़े पास साल तक वो बिलकुल बेहोश रही अभी पाच्छे महीने पहले ही होश में आई है आप लोग प्लीज बहुती संभल के बाद कीजेगा उससे चीहां, आपको कुछ पता चला था कि इनकी हालत ऐसे कैसे होई थी? क्यों चली गई थी ये कोमा में? कैसे पता चलेगा? तभी कुछ बताती ही नहीं, किसी से कुछ नहीं बोलती है मल्निका कैसे हैं आप? पांचे महीने से हम लोग भी बहुत कोशिश कर रहे हैं इनसे बात करने की पर किसी से कुछ क्याती ही नहीं है कांचे महीं है जब बूदर देरे ज़ए। बुट गए बुट गए। मैं कुछ भी नहीं आई अट नर्स कुछ भी नहीं वाई अट भी नर्स जब बुट जबॉट पानी से ड़ लगता है इसको अबर सा मले का स्विमिंग चाम्पियन थी स्विम्मिंग चैंपियन और पानी से डगए उन चार लोगों के लाशें पानी में मिली है लाशों का पानी में मिलना और मलीका का पानी से डगना है लगता है मलीका का उन जारों से कोई न कोई कनेक्शन है गभराइए मत थोड़ी दिर में नॉर्मन हो चाहिए चाहिए मलीका पैसे मिलने, उसके माँबाप, भाईबेन, कौन आता है आपे कौन है? बहुत मुश्किल से सिर्फ उसका नाम पता कर पाएं हम लोग बस एक फोन आता है फोन आता है? किसका? एक आदमी है, जो हर्मईने पैसे भेज़ता है, बस वही फोन करता है आपने मलिका को लिजाने की अजाज़त दे दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत देना है अब जो कुछ भी कर रहे हैं मलिका की भलाई के लिए कर रहे है देखी मिस्टर अभजीत, आप लोग तो इनकी हालत जानते ही है इसलिए आप लोगों को इनका बहुत ज्यादा ख्याल रखना होगा यहाँ बिल्कुल फिकर मत कीजिए जो हम जो भी अच्छा होगा इनके लिए करेंगे बिल्कि मैं सजेस्ट करूंगी आप इनकी साथ हमेशा एक नर्स रखे नर्स के ज़ुरत पड़े की तो आम फॉरण आपको फोन कर देंगे ठीक है पर आई होप आप इने जहां भी ले जा रहे हैं इनके दिमाग को कोई भी नुक्सान नहीं पहुचेगा आप बिल्कुल परशान मत हुए आम होने ही नहीं देंगे ऐसा ओके थैंक्यू सब ठीक है सर्ब मैं कौन हूँ यह मत पूछों बस मेरी बात सुनों CID मलेका को अपने साथ ले कर कई है कहां गई है यह भी मैं जानता हूँ अगर मलेका को बचाना चाहते हो तो आदे घंडे बाद मुझे ताथा रोड पर मैला क्या मडम बिल्कुल टाइम पर आ गई हैं आप तो मैंने फोन किया था ना अरे कमाल करती है आप आपने मेरी आवाज नहीं पैचानी तुम हो का अरे मुझे छोड़िये न मेरे से क्या लेना देना आपका आप बस मलिका से मतलब रखिये अगर तुम मेरे मदद क्यों करना चाहते हैं क्या फाइदा है तुम्हारे इसमें रोकड़ा मैडम मैं आपको मलिका के बारे में इंफ्रमेशन देता हूँ बदले में आप मुझे तो इसके क्या गैरंटी है कि तुम मुझे इंफ्रमेशन सही दोगे सही बोलें आप और गैरंटी चाहिए सिएडी कहा लेगे मलिका को मलिका यह वही सुमिंग पूल है जहां पे छे साल पहले कुछ हुआ था याद करो क्या हुआता है यहां पे विपल जगन राहूल प्यूश इनके लावा कोई और था यहां पे याद करो मलिका कोशिश करो मलिका कोशिए, वाका स्थारे बट बट्यूश रख्याश कोशिए रख्याश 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 तुम्हें क्या लगा था जैसे उन चारों को बेोश करके मार दिया हमें भी उपर पहुचा दोगी है कभी नहीं एक एक मिनट शिखा जिस वीलचेर को ले जाने में तुम इतनी मेहनत कर रही हो उसमें बैठा को और ये तो देख लो तुमारी बहन मलिका या फिर तुम्हें दो एक खबरदार ओफिसर नहीं अगर एक कदम भी आगे बढ़ाया तो कौन है मेरी बहन देखो तुमारी बहन हमारे पास है सही सलामत मुझे मेरी बहन चाहिए और तुमारी इस अ ओफिसर को जाहन से मार डालोंगी नहीं तेख थी मत करो अचोड़ोंदो इसे नहीं मुझे पहाला मेरी बहन चाहिए और मैं तुमारी इस ऑफिसर को वहीं पहुचा दूगी जहों मैंने उन चारों को पहुचाया है तर अ इचा थातर मांने एंचारों को तरहे शिर शेती हो दो अंटार्च अचे झारियत्यूं को लाख दिया thi भी को pelvis कि बना अंदू हो किरे पाहकर था कर दिया sih आपल दिया हैने मेरे बैन की छिंद एचे को औरम हैं मामे थी सिवह अन लोग के मज़े से और आपको चैते के क्या क्या उन लोगों ने मघर मली का 은चारो की दोस्ती ना बहुत अच्य दोस्ती नी भाई उन लोगों और दोस्ती मही की ज़े और इसलिए मैंने उस ज़ängt दागा बाजी का बत्ला लिया मार डाला उन लोगों को गला काटकर उसी स्विंकुल में फेग दिया उसरा को नहीं है को नहीं है को नहीं है को बोलती है कि नहीं को नहीं हो तुम पहिचान ले मुझे तुम ने मुझे तुम जनना हो हाँ तुम जैसे राक्षसों का खात्मा करने के लिए ही मैं जन्दा यह हमें मारेंगी लगता है तुझे भी अपनी बेहन मालीका के पास जाना है कौन कहां जाएगा यह तो मैं बताओंगी तु तु क्या गरेगी तु हाँ क्या गरेगी यह स्विमिंग पूल याद तो होगा ही तुम लोगों को क्यों कुछ याद है नहीं नहीं और एसे दगापाजों को सबक सिखाने का मेरे पास एक वही रास्ता था और मैंने दिखा दिया अन लोगों को क्योरत कमजोर नहीं होती है अन्या के वरुथ वो सारी दुनिया से लड़ चकती है मैं मानता हूं लोगों ने जो किया वो गलत था लेकिन तुमने जो किया वो भी गलत था और फिर वही गलती दोराने जा रही हो तुम पागलपन मत करो प्लीज जाको नीचे करो नहीं मैं अपनी बहन मलीका को लिया बने यसे नहीं जाओंगी मुझे मेरे बहन चाहिए मताओ मुझे काय मेरे बहन शेखा तुम्हारा यहां से बच के निकल पाना ना मुम्किन है अला यसी में है कि तुम अपने आपको कानून के हवाले कर दो तुम? हाँ मैं जो गुनाद तुमने किये उनकी सजा तो तुम्हें भुगत नहीं पड़े कौन हो तुम? सीनियर इंस्पेक्टर रजट क्या? सी आइडी इंस्पेक्टर? जी हाँ देखो अब तुमारे पास कोई चाहरा नहीं है इसको जाने दो और अपने आपको खानून के हावली करदो रही मैं ऐसे नहीं होने दूँगे मैं मार जाओकी मार जाओके चोर तो मुझे चोर तो मुझे मार तो मुझे विए का पागल्पन हाँ जान लेना और जान देना दोनों अपराद है एक की सजा से बचने के लिए दूसरा अपराद करनी थी तुम, हाँ, क्या पागल बने है समालो अपने आपको मुझे माफ कर दीजिए मुझे माफ कर दीजिए माफी या सजा ये तो हमारे हाथ में नहीं है इसका फैसला कोट करेगे तब तक तुम्हें जेल में इंतिजार करना पड़ेगा मेरी आप लोग से एक रिक्वेस्ट है आप लोग मेरे मेहित का क्याल रखेगा नहीं है जली तुम्हें तुम्हेंट झाल झाल झाल